Hello friends, welcome to my YouTube channel dynamic HVAC. So friends, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कैसे अगर हमारे पास एक स्विच है और एक सॉकेट है तो उसका कनेक्शन कैसे होता है ये जानेंगे। तो आइए उस कनेक्शन को देख लेते हैं कि कैसे वन स्विच और एक सॉकेट का कनेक्शन किया जाता है। switch board का कनेक्शन करेंगे तो सबसे पहले तो यहाँ पे मेरे पास एक स्विच है और एक सॉकेट है, फाइव पिन का सॉकेट है और एक स्विच है, इसका हम कनेक्शन करेंगे। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं एक ये पोल है, पोल से हमारा क्या है फेज़ न्यूट्रल आता है हमारा मीटर में, मीटर में हमारा फेज़ आ गया, यहाँ से न्यूट्रल भी पॉइंट आ जाता है। उसके बाद ये न्यूट्रल से हमारा आउटपुट होता है, तो आउटपुट हमारा MCB में जाता है, MCB में ये आपका फेज़ इन कर गया और यहाँ से न्यूट्रल भी इन कर गया। यहाँ से क्या है, यहाँ से हमारा स्टेबलाइज़र में जाता है। स्टेबलाइज़र क्या होता है, हमारा वोल्टेज को स्टेबल करता है। तो यहाँ से जो हमारा MCB है, MCB का आउटपुट हम स्टेबलाइज़र में देते हैं, न्यूट्रल भी यहाँ पे पॉइंट मैंने दे दिया। उसके बाद हमारा जो MCB होता है, मेन डीवी का जो हमारा MCB होता है, वहाँ पे ये क्या करेगा, पावर सप्लाई इन करेगा। तो यहाँ से पावर सप्लाई इन कर गया फेज़ का। ये यहाँ से आपका जो न्यूट्रल पॉइंट होता है, न्यूट्रल पॉइंट भी हमारा जो MCB है, MCB में इन कर गया। उसके बाद यहाँ से हमें दो पॉइंट मिले, ठीक है। इस हमारा जो स्विच सॉकेट board है, इसमें क्या करना है, जो हमारा सॉकेट है, सॉकेट में दो पॉइंट होते हैं, तो इसमें एक न्यूट्रल कनेक्ट करना होता है और एक फेज़ कनेक्ट करना होता है। ये ध्यान देने वाली एक बात है यहाँ पे कि जो हमारा फेज़ होता है, फेज़ हमेशा जो हमारा जो पिन होता है राइट साइड में ही कनेक्ट होता है और जो न्यूट्रल होता है हमारा लेफ़्ट साइड में इन होता है। ये एक स्टैंडर्ड है, ओके। तो कभी भी आप जब कनेक्शन करें तो हमारा जो पिन है, पिन का ध्यान रखें कि किस साइड में फेज़ देने हैं और किस साइड में न्यूट्रल देने हैं। तो फेज़ हमेशा राइट साइड में होता है और जो हमारा न्यूट्रल होता है, न्यूट्रल हमेशा लेफ़्ट साइड में होता है। तो अभी क्या है, हमारा जो MCB है, MCB में हमारा पावर सप्लाई आ गया है। यहाँ से मैंने फेज़ लिया, आउट किया, आउट करने के बाद सीधा हमारा स्विच, स्विच में जाएगा। जो हमारा स्विच है, स्विच का इनपुट में आएगा। इनपुट भी हमारा सा जो हमारा स्विच होता है, स्विच का जो इनपुट होता है वो नीचे ही देते हैं, एक स्टैंडर्ड है। तो जो हमारा स्विच है, स्विच का जो हमारा इनपुट आएगा वो हमारा नीचे वाले पॉइंट में आएगा। तो यहाँ से मैंने क्या किया, फेज़ दे दिया और जो हमारा आउटपुट होगा, आउटपुट यहाँ से स्विच का आउटपुट आएगा, वो हमारा ये आएगा हमारा पे जो हमारा पिन है, सॉकेट का जो पिन है वो राइट साइड में आएगा। तो ये देखिए यहाँ से फेज़ आया, फेज़ आने के बाद यहाँ switch board से ये यहाँ पे आ गया। उसके बाद यहाँ पे न्यूट्रल पे हम क्या करेंगे, न्यूट्रल डायरेक्ट होता है, तो न्यूट्रल मैंने यहाँ, यहाँ से आया और डायरेक्ट यहाँ पे न्यूट्रल पॉइंट में कनेक्ट हो गया। न्यूट्रल हमेशा डायरेक्ट होता है, फेज़ को कंट्रोल किया जाता है, न्यूट्रल को कंट्रोल नहीं किया जाता है।
तो ये रहा हमारा जो हमारा एक स्विच और एक सॉकेट का कनेक्शन कैसे किया जाता है। यहाँ पे एक ध्यान देने वाला बात है कि कभी भी आप कनेक्शन करें तो रॉन्ग कनेक्शन ना करें, ठीक है। फेस को ही कंट्रोल करें, न्यूट्रल को कंट्रोल कंट्रोल नहीं किया जाता है, न्यूट्रल को डायरेक्ट दे दिया जाता है, फेस को कंट्रोल किया जाता है। सो फ्रेंड्स आई होप ये अब आपको ये पता चल गया होगा कि एक स्विच और एक सॉकेट का कनेक्शन कैसे किया जाता है। सो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video. Thank you.